लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं दोस्तो जिस बात का सबको बेसबरी से इंतजारता वहाँ बात सल्मान खान ने खुल कर अपने ले में कह दी है दोस्तो आपको बता दे बीते कुछ दिन पहले सलीम खान को यानि कि सलमान खान के पिता को उनके नाम का एक थ्रेट लेटर मिला था जिसमें सलमान खान को और उनके पिता सलीम खान को मारने की धमकी लिखी हुई थी और उस लेटर में साइड में लिखा हुआ था LB मतलब लॉरेंस बिस्मुही और GB मतलब गुल्डी वरार इस पर सल्मान खान ने अपनी प्रतिक्रिया दी है और कहा है जिसको मारना है मेको वो सामने आकर मारे और अगर किसी ने मेरे परिवार के उपर आख उठा के भी देखा तो उसकी खैर नहीं है सल्मान खान ने का चोरी छुपे लेटर वेजना और घर की पहरादारी करना ये सब ठीक नहीं है और अगर किसी ने मेरे परिवार के उपर आख उठा के भी देखा तो उसकी खैर नहीं होगी और सब को पता है कि मैं कहा हूँ मैं इस समय है दराबाद में हूँ और अपनी पिक्चर कभी ईद कभी दिवाली की शूटिंग कर रहा हूँ मुझसे जिसको मिलना है वो आकर मुझसे मिल सकता है जिसको बात करना है वो बात कर सकता है और जिसको मुझे मारना है वो मेरे सामने मुझे आकर मार सकता है लेकिन ये सब हमसे बरदास नहीं हुगा कि चोरी छुपे थ्रेट लेटर भेजना बत्तमीजी करना और साथ ही साथ धमकी देना उन्होंने लाइन बनाते हुए एक और बात कहीं उन्होंने कहा कि मेरे उपर तो ठीक है लेकिन मेरे पिता जी के उपर किसी ने भी आख उठा के देखा तो उसकी खैर नहीं होगी क्योंकि उनकी एच जादा है और उनके खिलाफ हम कोई भी शब्द नहीं सुनना चाते है उनके लिए इस उमर में टेंशन हमारे लिए इससे भी बड़ी टेंशन बन सकती है इसलिए सामने वाला जो भी है वो पूरी दुश्मनी मेरे सामने निकाले मेरे उपर निकाले मेरे पिता जी का नाम लोगे तो एकटम ठीक नहीं होगा वहीं पे पुलिस ने सल्मान खान से पूछा कि आपकी किसी से दुश्मनी है क्या या फिर किसी पर शक है जिसने आपको यहाँ लेटर वेजा है तो सल्मान खान ने कहा कि ना तो मुझे कोई कॉल आया है ना तो इससे पहले कोई मैसेज आया है और ना ही मेरी किसी से दुश्मनी है बहुत दिनों से मेरा किसी के साथ कोई जगड़ा या कोई बहस भी नहीं हुई है मैं लॉरेंस विश्नोई को 2018 से जानता हूँ वो भी हीरन के केस मामले में और घोल्डी वरार को मैं जानता तक नहीं और मैं लॉरेंस विश्नोई को उतना ही जानता हूँ जितना दुनिया जानती है और मेरी किसी से दुश्मनी नहीं है और अगर जिसको दुश्मनी करना है व मारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा